नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, समानांतर अर्थव्यवस्था या काले धन की अर्थव्यवस्था का अस्तित्व के संबंध में कौन सा कथन सही होगा? चार कथन, चार विकल्प दिए गए हैं आपको, कौन सा विकल्प सही होगा? तो यहाँ पर आपका बी विकल्प बिल्कुल राइट होगा इस प्रश्न के हिसाब से कि मौद्रिक नीतियों को कम प्रभावी बनाता है, यानी मौद्रिक नीतियों को प्रभावी प्रभावित करता है। अगला प्रश्न है, गरीबी हटाओ और न्याय के साथ विकास किस योजना का प्रमुख उद्देश्य था? तो उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर के उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी तक चौथी पंचवर्षीय योजना के तहत गरीबी हटाओ और न्याय के साथ विकास की संकल्पना प्रस्तुत की गई थी। तो बी आपका हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। अगला प्रश्न है, धमेक स्तूप निम्न में से किस स्थान पर स्थित है? चार ऑप्शन है, बोध गया, सारनाथ, सांची या कौशाम्बी। सारनाथ आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। वाराणसी के निकट सारनाथ स्थान पर धमेक स्तूप स्थित है। यहीं पर अशोक चक्र, अशोक स्तंभ स्थित है, जिसको कि भारत के राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में लिया गया है। और तीसरी बात, सारनाथ को ऋषिपत्तनम भी कहा जाता है, ठीक है। गौतम बुद्ध जी ने अपना सबसे पहला उपदेश यहीं पर दिया था, जिसको कि धर्म चक्र प्रवर्तन की संज्ञा दी जाती है। तो कभी-कभी आपसे पूछ लिया जाता है कि धर्म चक्र प्रवर्तन या फिर गौतम बुद्ध जी ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था, तो आपको ऋषिपत्तनम ऑप्शन में दिया होगा, तो बिल्कुल आप ऋषिपत्तनम को टिक करेंगे। अगला प्रश्न है, असहयोग आंदोलन कब से कब तक चलाया गया था? तो सितंबर 1920 से लेकर के अप्रैल 1922 तक गांधी जी के द्वारा असहयोग आंदोलन चलाया गया था। अप्रैल 1922 में चौरी चौरा कांड की घटना के बाद गांधी जी ने इस आंदोलन को स्थगित कर दिया था। अगला प्रश्न है, भूमध्य रेखा निम्न में से किस देश से होकर नहीं गुजरती है? तो जीरो डिग्री अक्षांश रेखा को भूमध्य रेखा या फिर विषुवत रेखा भी कहते हैं। तो यह आपका मैक्सिको देश से होकर नहीं गुजरता है। मैक्सिको आपका एक मध्य अमेरिकी देश है। भूमध्य रेखा आपका ब्राजील, कीनिया और इंडोनेशिया देशों से होकर गुजरती है। भूमध्य रेखा के आसपास का क्षेत्र उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर वर्ष भर उच्च तापमान और वर्षा प्राप्त होती है। ब्राजील आपका दक्षिण अमेरिकी सबसे बड़ा देश है, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का। कीनिया अफ्रीकी महाद्वीप का एक देश है, वही इंडोनेशिया दक्षिण पूर्व एशियाई देश है।
अगला प्रश्न है, निम्न में से किस देश या प्रदेश की सीमा अरुणाचल प्रदेश से नहीं लगती है? तो अरुणाचल प्रदेश की सीमा भारत के असम राज्य, नागालैंड राज्य, आसाम, इसके अलावा भूटान देश और म्यांमार देश से लगती है, जबकि मणिपुर से इसकी सीमा नहीं लगती है। भारत के असम राज्य में ही ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा निर्मित माजुली नदी द्वीप विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, ये भी आप बिल्कुल जानते रहिएगा। वहीं पर भारत के उत्तर, भारत के पूर्वी राज्यों में एक राज्य है त्रिपुरा, जिसका नाम है त्रिपुरा राज्य। बांग्लादेश से तीन ओर से इसकी सीमाएँ बांग्लादेश देश से तीन ओर से घिरी हुई हैं, इसको भी आप जानते रहिएगा। वहीं पर मणिपुर की लोकटक झील में केबुल लामजाओ, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, मणिपुर में लोकटक झील है, लोकटक झील में केबुल लामजाओ विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक है, वहीं पर अरुणाचल प्रदेश के बारे में जान लीजिए आप, 2011 की जनगणना के हिसाब से यहाँ पर जनघनत्व सबसे कम है और अति सघन वनों का क्षेत्रफल प्रतिशत में अरुणाचल प्रदेश में सर्वाधिक पाया जाता है। नामदफा राष्ट्रीय पार्क यहीं पर स्थित है। भारत में ब्रह्मपुत्र नदी सबसे पहले दिहांग नदी के नाम से अरुणाचल प्रदेश में ही प्रवेश करती है। अगला प्रश्न है, अच्छन महाराज किससे क्षेत्र से संबंधित हैं? तो उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य है कथक, तो लच्छन महाराज कथक नृत्य से संबंधित है, तो बी आपका हो जाएगा राइट आंसर। कथकली आपका अगर प्रश्न में आए तो यह आपका केरल राज्य से संबंधित है। भरतनाट्यम तमिलनाडु राज्य से संबंधित है। यक्षगान अगर पूछे तो कर्नाटक राज्य से संबंधित है। तो ऐसे ही रागिनी आपका हरियाणा से हो गया, तो ऐसे ही कुछ भांगड़ा आपका हो गया पंजाब का, तो कुछ महत्वपूर्ण जो लोक नृत्य हैं बिल्कुल आपको पता होना चाहिए। अगला प्रश्न है, कूपिका किसके भीतर गुब्बारे जैसी संरचना पाई जाती है? तो कूपिका फेफड़ों के भीतर गुब्बारे जैसी संरचना पाई जाती है। इसी कूपिका के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड को शरीर से बाहर निकाला जाता है और ऑक्सीजन का अवशोषण किया जाता है। अगला प्रश्न है, संपदा कृषि प्रसंस्करण क्लस्टर की कृषि समुद्री प्रसंस्करण विकास योजना को पी एम के एस वाई नाम दिया गया है। तो पी एम के एस वाई में इसका पूरा नाम है प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना। ठीक है, तो यहाँ पर के का मतलब है किसान, अगला प्रश्न है, नेपाल का क्षेत्रफल लगभग कितना है वर्ग किलोमीटर में? तो भारत की सबसे लंबी सीमा बांग्लादेश के साथ है। नेपाल का क्षेत्रफल कुल है लगभग एक लाख सैंतालीस हज़ार एक सौ इक्यासी वर्ग किलोमीटर। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसकी इलेक्ट्रॉन बंधुता या फिर इलेक्ट्रॉन अफिनिटी सबसे कम होती है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, आर्गन की। अगला प्रश्न देख लीजिए, अम्ल के विषय में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो अम्ल वे होते हैं जो प्रोटॉन देते हैं या फिर आप कह सकते हैं H plus ion देते हैं विलयन में, और ये नीले लिटमस को लाल कर देते हैं, लाल लिटमस को नीला कर देते हैं, ये क्षार के विषय में सही है। तो पहला वाला कथन आपका अम्ल के विषय में गलत है, ठीक है, ये क्षार के लिए सही होगा। दूसरा वाला कथन आपका सही है, इनका पीएच मान सात से कम होता है, ये भी आपका सही है। तो केवल दो और तीन हो जाएगा आपका राइट आंसर बी। अगला प्रश्न है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सीएजी अपने ऑडिट का विवरण किसके समक्ष प्रस्तुत करते हैं? तो भारत के राष्ट्रपति के समक्ष प्रस्तुत करते हैं। सीएजी को भारतीय धन या भारतीय संपत्ति का प्रहरी भी कहा जाता है, बिल्कुल इसको भी आप जानते रहिएगा। अगला प्रश्न है, किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा दल बदल कानून को पारित किया गया था? चार ऑप्शन है, इकतालीसवां, छियालीसवां, अड़तालीसवां या फिर बावनवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम किसके द्वारा किया गया था इसको? तो बावनवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम के तहत एक नई अनुसूची जोड़ी गई भारत के संविधान में, अनुसूची दस। अनुसूची दस में दल बदल विरोधी कानून संबंधी प्रावधान है और बावनवां संवैधानिक संशोधन था ये। वहीं पर अनुसूची ग्यारह आपका पंचायती राज से संबंधित है, अनुसूची बारह आपका नगर पालिकाओं, नगर निगम या नगर पंचायत के प्रशासन से संबंधित है। एक बात आप और जानते रहिए पंचायती राज के विषय में कि बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा त्रिस्तरीय व्यवस्था दी गई थी, जबकि अशोक मेहता समिति के द्वारा दो स्तर की पंचायती राज व्यवस्था की अनुशंसा की गई थी। वहीं पर 24 अप्रैल को हर वर्ष पंचायती राज दिवस के रूप में मनाया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 2019 के पीसीएस exam में ये प्रश्न पूछा गया था, 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस है। अगला प्रश्न है, जब प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता नहीं होती है तब पौधा रंध्र को क्यों बंद कर देते हैं? मित्रों, आपके आने वाली परीक्षा के लिए ये सभी प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, तो बिल्कुल आप एक एक प्रश्न को देखते चलिए। एक एक प्रश्नों में आपके कई कई प्रश्न शामिल हो जा रहे हैं, तो बिल्कुल आपका इन 40 प्रश्नों के माध्यम से आपका 100 से भी अधिक प्रश्न तैयार हो जाएंगे एक एक वीडियो के माध्यम से। तो जो भी मित्र चैनल से पहली बार जुड़े हो या फिर जिन मित्रों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो, तो आप लोग चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। पीछे की वीडियो अगर आपको देखनी हो तो बिल्कुल आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं।
तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, पानी के नुकसान को वाष्पोत्सर्जन के द्वारा रोकने के लिए जब इन्हें कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता नहीं होती है तब पौधे अपने रंध्र को बंद कर देते हैं। अगला प्रश्न है, नीति आयोग है। नीति आयोग आपका एक असंवैधानिक निकाय है। 1950 में योजना आयोग की स्थापना की गई थी और 2015 में इस योजना आयोग का स्थान नीति आयोग ने ले लिया। बिल्कुल इसको आप जानते रहिएगा। तो सी आपका यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है, स्वप्न वासव दत्ता के लेखक हैं। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा भास। अगला प्रश्न है, राजा खारवेल का नाम जुड़ा है तो कलिंग वंश में हाथी गुम्फा लेख से राजा खारवेल के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तो कलिंग के उदयगिरी के समीप हाथी गुम्फा से, ठीक है, तो यहाँ पर आपका बिल्कुल सी हो जाएगा राइट आंसर। राजा खारवेल को जैन मतावलंबी बताया गया है, इनके अभिलेख से जो प्राप्त जानकारी हुई है। अगला प्रश्न है, पृथ्वीराज रासो के लेखक हैं चंदबरदाई। रासो ग्रंथ आदिकालीन ग्रंथ माने जाते हैं, बिल्कुल आप इसको भी जानते रहिएगा। अगला प्रश्न है, खजुराहो मंदिर स्थापत्य के निर्माण में सहयोगी थे या सहयोग थे, यानी किसके शासनकाल में किस वंश के शासकों ने इनका निर्माण कराया था? तो मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले के अंतर्गत, छतरपुर जिले के अंतर्गत खजुराहो मंदिर है आपका, और इसकी स्थापना चंदेल वंश के शासकों ने कराया था। A is the right answer. अगला प्रश्न है, विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकोंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा था? तो कृष्णदेव राय तुलुव वंश के शासक थे, 1509 से लेकर के पंद्रह तक इनका शासनकाल था और इन्होंने गोलकुंडा के युद्ध में कुतुब कुली कुतुब शाह को परास्त किया था। तो ये हो जाएगा बिल्कुल आपका राइट आंसर। अगला प्रश्न है, मसनवीस जो बाबर द्वारा मुस्लिम कानून के नियमों का संग्रह है उसका नाम क्या है? मुबाइन। ठीक है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। 1526 ईस्वी में पानीपत का पहला युद्ध हुआ था जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को परास्त किया था और भारत में मुगल वंश की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, औरंगजेब द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ है। चार ऑप्शन है, दारुल हर्ब, दारुल इस्लाम, होली वार या जी जया। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, दारुल इस्लाम। ये शिवाजी के समकालीन थे। अगला प्रश्न है, रानी पद्मिनी का नाम अलाउद्दीन के चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है, उनके पति का क्या नाम था? राणा रतन सिंह। डी आपका हो जाएगा राइट आंसर।
1921 के मोपला आंदोलन जो शाखा थी, तो 1921 के आंदोलन में मुस्लिम श्रमिक वर्ग था, विद्रोही वर्ग था, जो कि अपने हिंदू जमींदारों के विरुद्ध आंदोलन किया था और ये खिलाफत आंदोलन की एक शाखा थी। खिलाफत आंदोलन 1919 में प्रारंभ हुआ था, जिसको कि गांधी जी ने 1920 के असहयोग आंदोलन से जोड़ दिया था। असहयोग आंदोलन आपका 1920 से लेकर के 1922 तक चला था। अगला प्रश्न है, 6 जुलाई 1942 में वर्धा में महात्मा गांधी ने कांग्रेस की कार्यकारी समिति में अपने भारत छोड़ो आंदोलन की चर्चा की, तब उस समिति के अध्यक्ष कौन थे? 1942 में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। और ये 1942 से लेकर के 1946 तक लगातार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने रहे। इनको भारत, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे कम आयु के अध्यक्ष बनने का गौरव भी प्राप्त है, जो कि इसके पूर्व में बने थे ये। अगला प्रश्न है, फ्रंटियर गांधी का असली नाम है? फ्रंटियर गांधी या फिर सीमांत गांधी? तो अब्दुल गफ्फार खान। इन्होंने खुद खुदाई खिदमतगार नामक संगठन की स्थापना की थी और इनके कार्यकर्ता लाल कुर्ती नाम से जाने जाते थे। तो कभी कोई प्रश्न में पूछ लिया गया है, किसी के प्रश्न परीक्षाओं में पूछा गया है ये प्रश्न कि लाल कुर्ती किन से संबंधित थे, तो अब्दुल गफ्फार खान। अगला प्रश्न है, अगस्त 1923 के बनारस हिंदू महासभा अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? स्वामी श्रद्धानंद ने। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। 1925 में इनकी हत्या कर दी जाती है। दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित है। 1875 ईस्वी में बम्बई में दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। आरंभिक दिनों में इनका मुख्यालय लाहौर बनाया गया था। दयानंद सरस्वती जी की एक पुस्तक का नाम है सत्यार्थ प्रकाश। ये आर्य समाजी थे। अगला प्रश्न है, उपन्यास दुर्गेश नंदिनी के लेखक हैं बंकिम चंद्र चटर्जी, जो कि भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के भी रचयिता हैं। डी आपका हो जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है, पुरुष जीन संगठन होता है, तो एक्स वाई ये पुरुष जीन संगठन होता है, जबकि एक्स एक्स ये महिला जीन संगठन होता है। महिलाओं की तुलना में पुरुषों में एक्स क्रोमोसोम कम होता है, एक ही होता है। इस वजह से पुरुषों में वर्णांधता या फिर कलर ब्लाइंडनेस की समस्या महिलाओं की तुलना में ज़्यादा होती है। इस फैक्ट को भी आप बिल्कुल जानते रहिए। अगला प्रश्न है, निम्न रक्त वर्ग सार्वत्रिक दाता होता है, तो ओ रक्त समूह को सार्वत्रिक दाता या यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है। वहीं पर ए बी समूह को सार्वत्रिक ग्राही के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण होता है, तो प्रकाश संश्लेषण कुल तीन प्रकार के रंगों में होता है, मुख्य रूप से लाल, हरा, नीला। यह केवल दिन में होता है। नीले रंग के प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सबसे तीव्र गति से होती है और लाल रंग के प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सबसे धीमी गति से होती है। बिल्कुल आप इस फैक्ट को भी जानते रहिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक होती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस की आवश्यकता होती है, जिसके अपचयन से ऑक्सीजन गैस उत्सर्जित होती है, जो कि सभी मानव जीव जंतुओं के लिए महत्वपूर्ण गैस है श्वसन के लिए। डी हो गया आपका बिल्कुल राइट आंसर। अगला प्रश्न है, जीव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया था? तो 1809 ईस्वी में एक पुस्तक प्रकाशित हुई थी जिसका नाम है फिलोसिफन जूलॉजिक शीर्षक से। इस पुस्तक को लिखा था लैमार्क ने। इसी पुस्तक में लैमार्क ने सबसे पहले बार जैव विकास को समझाया था। अगला प्रश्न है, प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड का संश्लेषण किसने किया था? तो डीएनए को आनुवंशिकता का वाहक भी कहा जाता है, या कह सकते हैं आनुवंशिक पदार्थ कह सकते हैं इसको। गुणसूत्रों को आनुवंशिकता का वाहक कहा जाता है, वही जो जीन होते हैं इनको आनुवंशिकता की इकाई कही जाती है। तो बिल्कुल आपका बी हो जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है, पानी का घनत्व अधिकतम होता है। तो पानी का घनत्व अधिकतम और आयतन सबसे कम होता है चार डिग्री सेंटीग्रेड पर। किस धातु से बनाया मिश्र धातु हवाई जहाज तथा रेल के डिब्बों में पुर्जों के काम में लिया जाता है? एल्यूमिनियम। सी आपका बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। एल्यूमिनियम ये हल्की धातु होती है और इसमें जंग नहीं लगता है। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में चांदी उपलब्ध होती है? तो चांदी के लिए राजस्थान की जावर खान काफ़ी प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर प्रश्न के हिसाब से आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, बिहार। अगला प्रश्न है और आज की श्रृंखला का अंतिम प्रश्न है, किस गैस को अश्रु गैस की तरह काम में लेते हैं? सल्फर डाइऑक्साइड गैस को, एस ओ टू गैस को अश्रु गैस की तरह काम में लिया जाता है। सल्फर डाइऑक्साइड गैस और नाइट्रोजन के ऑक्साइड की वजह से अम्ल वर्षा होती है, इसको भी आप जानते रहिएगा। ये दोनों गैस अम्ल वर्षा या एसिड रेन के लिए जिम्मेदार गैसें हैं।
ओस्लो, ठीक है, नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में अंतर्राष्ट्रीय अम्ल वर्षा संगठन का मुख्यालय है, इसको भी आप जानते रहिएगा। ये प्रश्न पूछा गया है पीछे की परीक्षाओं में। तो मित्रों, आशा करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो बिल्कुल लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर के अगले वीडियो में आप सभी से पुनः मिलेंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।